मूवी स्टार्ट होती है और हम ईव नाम की एक लड़की को देखते हैं। ईव इस समय अपने बॉयफ्रेंड रॉनी के साथ में ट्रिप पर आई है। अब इसके बाद में हम एक शख्स को वैन ले जाता हुआ देखते हैं। वो वैन को एक बीहड़ रेगिस्तान की ओर ले जाता है, जहां पर बस एक ही घर बना हुआ है और उसके आसपास कुछ भी नहीं है। यहाँ पर आते ही वो खाना बनाने लगता है और खाने को लेके वो बेसमेंट की ओर जाता है। बेसमेंट में आ जाने के बाद हम यहाँ चैन से बंधी हुई एक लड़की को देखते हैं। ये जो शख्स था उसका नाम फिल है और वो यहाँ काफी टाइम बाद आया है, जिससे वो लड़की से बातें करने लगता है। अब जब हम इस लड़की को देखते हैं तो हमें पता चलता है कि ये तो ईव है। ईव को फिल ने किडनैप किया है। यहाँ पर ईव ने पहले से एक ईंट की ब्रिक को छिपा के रखा हुआ था और वो मौका पाकर फिल पर अटैक कर देती है। वो फिल को तब तक मारती जाती है जब तक कि वो अनकॉन्शियस नहीं हो जाता। ईव जल्दी से उससे चाबी लेके अपने आप को छुड़ाती है, लेकिन भागने के बजाय ईव फिल को उसी चैन से बांध देती है। अब जल्दी से ईव भागते हुए घर के बाहर जाती है, लेकिन वो घर के बाहर आकर चौंक जाती है क्योंकि घर के बाहर कुछ भी नहीं था। इसके बाद में ईव वैन में बैठकर यहाँ से जाने का ट्राई करती है, लेकिन वैन की चाबी इसमें नहीं थी, जिससे ना चाहते हुए भी ईव को दोबारा घर के अंदर जाना पड़ता है। उसे घर में रेडियो मिलता है, लेकिन ये रेडियो वर्क नहीं कर रहा था। इसके बाद में वो एक कमरे में जाके कुछ वीडियो टेप्स और फोटोज को देखती है, जिसे देख के ईव बिल्कुल ही हैरान है। वो जान जाती है कि उसके अलावा भी यहाँ पर कई और भी लड़कियां हैं जिनके साथ में टॉर्चर किया गया है। ईव को यहाँ गन भी मिलती है और इसके बाद में वो किसी तरह से डरते हुए नहाने के बाद में फिल के कपड़े पहनती है। अब वो दोबारा फिल के पास में जाती है और यहाँ वो उसे पूछती है कि उसने बाकी लड़कियों के साथ में क्या किया। ईव उसे धमकाते हुए इनका पता पूछ रही थी, लेकिन फिल बिल्कुल भी ये बताने वाला नहीं था। उसे मरने का भी कोई डर नहीं था। ईव गन के शॉट्स फायर करती है, जिसके बाद में फिल काफी डर जाता है, जिससे वो मान जाता है कि वो बाकी लड़कियों के पास में उसे ले जाएगा। ईव जाके एक स्टिक से रोप को बांध लाती है, जिससे फिल उसके काबू में रहेगा। फिल उसे डील करता है कि वो उसे लड़कियों के पास ले जाएगा, उसके बाद उसे उसको हॉस्पिटल ले जाना होगा। ईव उसकी बात मान के फिल को चैन से खोलती है और अगर फिल ने उसके साथ में कुछ किया तो ईव के पास में तो गन है ही। वैन में आने के बाद में फिल ईव से पूछता है कि वो कौन सी लड़की के पास में पहले ले चले, जो सबसे दूर है जिसने हफ्तों से कुछ भी नहीं खाया, या फिर जो सबसे पास में है। ईव के पास में कोई भी रास्ता नहीं था जिससे वो पास वाली लड़की के पास में ले चलने को कहती है। फिल उसे सुनसान घर की ओर ले जाता है। यहाँ पर एक लड़की थी जिसका नाम नीना है। वो फिल को बांध के नीना को छुड़ाने लगती है। फिल उसे मना कर रहा था कि ऐसा मत करो, लेकिन ईव नीना को आजाद कर देती है, जिसके बाद में नीना सीधा यहाँ से अब भागने लगती है। वो भागते हुए जाके सीधा फेंस से टकरा जाती है, जिससे उसकी मौत होती है। फिल को इससे कोई भी हैरानी नहीं हुई क्योंकि वो इन सभी लड़कियों का इतना शोषण कर चुका था। साथ ही में वो इनकी वीडियोस भी बना के सप्लाई करता था। फिल यहाँ पर हर एक लड़की का अलग अलग ढंग से ख्याल रखता था, जिससे ज्यादा उसका फायदा होता था उसे वो खाना देता था और जिसकी कम अटेंशन थी उसे वो भूखा रखता था। अब इसके बाद में ईव उसे दूसरी लड़की के पास में ले चलने को कहती है।
यहाँ पर लॉरा नाम की लड़की थी जिसे देख के हम अंदाजा लगा सकते हैं कि वो कितनी मुसीबत में रही होगी। ईव उसे फिल के द्वारा आजाद करवाती है, लेकिन आजाद होने के बाद में लॉरा ईव पर ही हमला कर देती है। इसका रीजन ये था कि लॉरा को लग रहा था कि वो उसकी जगह लेने आई है, क्योंकि लॉरा के हिसाब से वो फिर भी अच्छी सिचुएशन में है। वो इस लाइफ को एक्सेप्ट कर चुकी है क्योंकि वो मान चुकी है कि वो फिल की गुलाम है। इसके बाद में अपने बचाव के लिए ईव को लॉरा को शूट करके मारना पड़ता है। इसी मौके का फायदा उठाते हुए फिल भी ईव पर हमला कर देता है और फिर ईव उसके पैर पर शूट कर देती है और फिर बाद में वो उसे मारने लगती है। ईव फिर इसके बाद में फिल को डक्ट टेप से बांध के वैन में ले जाती है और अब वो वैन को खुद ड्राइव करेगी। इसी बीच में फिल अपनी स्टोरी सुनाते हुए बताता है कि वो ऐसा क्यों बना। वो बताता है कि उसने अपनी मॉम को कैंसर की वजह से पाँच साल तक धीरे धीरे मरते हुए देखा। पैसे ना होने की वजह से वो उनकी कोई भी हेल्प नहीं कर पाया और वो पैसे कमाने के लिए वो गलत काम में आ गया। वो कहता है कि वो सिर्फ लड़कियों की देखभाल करता है, यानी कि वो एक वॉचमैन की ड्यूटी करता है। वो किसी भी लड़की को नहीं छूता। उसे ईव और रोनी की तरह एक अच्छी लाइफ चाहिए थी। ईव रोनी का नाम सुन के भड़क जाती है और वो उससे पूछती है कि वो रोनी को कैसे जानता है। फिल कहता है कि तुम्हारे लापता होने के बाद में उसने तुम्हें काफी ढूंढा और इसी से यह खबर पता चली। अब इसके बाद में ईव दूसरी लड़की के पास में जाती है। यहाँ लिया नाम की लड़की कैद थी। वो घर में जाके उसे ढूंढती है, जहाँ ईव को लिया एक अंधेरे कमरे में मिलती है। अब उसे आजाद करने के दौरान यहाँ पर दो आदमी आ जाते हैं। इन्हें देख के ईव को फ्लैशबैक याद आता है, जिसमें फिल सहित इन सब ने मिलकर उसके साथ में गलत काम किया था। ईव यहाँ पर इन्हें शूट करके मार देती है, यानी कि फिल भी इनके साथ में गलत काम में मिला हुआ है। इन दोनों के मर जाने के बाद में यहाँ पर एक तीसरा बंदा भी आ रहा था जो वो बाहर से ही चला जाता है। इसके बाद में ईव लिया को आजाद करती है। लिया के मन में कई सारे सवाल थे, लेकिन ईव के पास में अभी सवालों के जवाब का टाइम नहीं था। फिल को देख के लिया को कुछ अंदाजा हो जाता है। लिया को अभी नहीं पता था कि ईव उसकी हेल्प क्यों कर रही है। जिसके बाद में ईव कहती है कि अगर तुम्हें मेरे साथ में चलना है तो चलो, वरना यहीं पर रुको। ईव को आखिरी लड़की को बचाने जाना था, लेकिन फिल पहले उसे उस जगह ले जाता है जहां वो रोनी से मिली थी। वो कैटरीना का पता तब बताएगा जब वो उसे हॉस्पिटल ले जाएगी। अब वैन को वो दूसरी लोकेशन पर ले जाती है। यहाँ पर वो फिल को छोड़ के अंदर जाती है, लेकिन अंदर का डोर लॉक था। इसकी चाबी उनके पास में नहीं थी, जिससे ताले को तोड़ना पड़ता है। इधर फिल को वैन से एक सीक्रेट फोन मिल जाता है। उधर डोर का लॉक तोड़ने पर उन्हें यहाँ कई छोटी लड़कियां दिखाई देती हैं। उनमें से एक लड़की बताती है कि यहाँ पर हर हफ्ते एक नई लड़की को लाया जाता है और यहाँ से लोग उन्हें खरीदते हैं। ये रैकेट काफी बड़े लेवल पर चल रहा है। वो लड़कियां ये भी बताती है कि यहाँ बाहर एक गार्ड था, जिससे ईव लिया से कहती है कि वो यहीं पर इन लड़कियों के साथ में रुके। वो कैटरीना के पास में जा रही है और वो पुलिस को लेके यहाँ आएगी। अब जब ईव बाहर जाती है तो वो देखती है कि फिल यहाँ पर नहीं है। एक्चुअली फिल वैन के आगे वाली सीट पर था। वो उसके ऊपर गन पॉइंट किए हुए थी और तभी पीछे से वो गार्ड आकर ईव पर हमला कर देता है। ईव अब फिल की कैद में है और गार्ड उस पर शूट करने ही वाला था, मगर तब तक यहाँ पर लिया आ जाती है जो वो गार्ड के सर पर हमला करके उसे मार देती है।
अब एक बार फिर से फिल ईव की गिरफ्त में है। यहाँ पर अब कोई भी मौका ना होते हुए फिल चुपचाप कैटरीना का एड्रेस बता देता है, जिसके बाद में ईव उसे मार के बेहोश करके उसे अपने कैद में करती है। अब वो कैटरीना के पास में जाने वाली है। वो लिया को यहीं पर छोड़ के अब यहाँ से निकल जाती है। वैन को ड्राइव करते हुए ईव को फिल के फोन से एक वॉइस मेल आया हुआ था। ईव को इससे पता चलता है कि फिल की पूरी फैमिली है, जिसमें उसकी वाइफ, बेटी और मॉम है। यानी कि फिल ने पहले जो भी कुछ बताया था वो झूठ था। यहाँ हैरानी वाली बात यह है कि उसके घर में तीन फीमेल मेंबर्स होने के बावजूद भी वो ऐसा कर रहा है। फिल के बताए हुए एड्रेस पर ईव जाती है और यहाँ पर वो घर में जब घुसती है तो वो देखती है कि उसके सामने रोनी है। ईव को बिल्कुल भी समझ में नहीं आ रहा था कि वो अब क्या करे। रोनी देखता है कि ईव ने उसके ऊपर गन पॉइंट किया हुआ है। ईव उससे सब कुछ जानना चाहती है, जिसके बाद में रोनी कहता है कि उसने उसे काफी ढूंढना चाहा, लेकिन पुलिस ने उसकी कोई भी हेल्प नहीं की। ईव उसकी बातों में आने ही वाली थी कि तभी उसे किसी की आवाज सुनाई देती है। ईव को यहाँ कुछ पिक्चर्स मिलती हैं जिनमें अलग अलग लड़कियां थीं और इनमें कईयों के साथ में रोनी भी था और ये जो सभी लड़कियां हैं वो लापता हैं। रोनी के पास में कहने को अब कुछ भी बचा नहीं था और जब वो दूसरे कमरे में जाती है तो यहाँ पर उसे एक लड़की रोनी की कैद में दिखती है। ये लड़की कोई और नहीं कैटरीना थी। एक्चुअली रोनी भी इस सब का हिस्सा है। वो लड़कियों को पहले फंसाता है और इन सभी लड़कियों की फोटो ले लेने के बाद में जब उसे अप्रूव कर दिया जाता है तो उन्हें रैकेट में भेज दिया जाता है। ईव इसके आगे कुछ भी सुनना नहीं चाहती और वो बिना कुछ कहे रोनी पर गोलियां बरसाने लगती है। मौका देख के बाहर फिल भागने की कोशिश करता है लेकिन उससे वैन स्टार्ट नहीं होती। ईव बाहर आती है और वो वैन पर फायर करती है लेकिन गोलियां खत्म हो गई थी। फिल को कुछ भी नहीं होता। दूसरी ओर इधर पुलिस लिया के पास में आकर वहां की लड़कियों को रेस्क्यू कर लेती है, लेकिन यहाँ बस कुछ ही लड़कियों को बचाया गया है, जबकि ऐसा न जाने कितने सारे रैकेट्स चलते होंगे। ईव अब सीधा रोनी से उसके घर का एड्रेस पूछ के उसके घर चलने को कहती है। फिल ऐसा करने से मना करता है, लेकिन ईव ने तो अपना ये पूरा मन बना लिया था। फिल के घर पर जाने के बाद ईव फिल को उसके घर पर छोड़ देती है और वो यहाँ से जाने लगती है। जाते हुए ईव को उसकी बहन की याद आती है, जिसमें वो खाने की वजह से मर गई थी। इसका बदला ईव लेना चाहती थी, लेकिन वो तो उसे ऐसे ही छोड़ के जा रही है। मगर अब उसे दोबारा याद आने के बाद में ईव दोबारा फिल के घर पर जाती है। खैर मूवी तो यहीं पर एंड हो जाती है और आगे क्या हुआ इसका अंदाजा तो हमें शायद हो ही गया है। ईव ने उसकी फैमिली के सामने उसकी सारी बातें खोल दी होंगी, या फिर शायद ये भी हो सकता है कि ईव ने अपनी बहन के खोने का बदला उसकी फैमिली से लिया हो। तो ये थी 2015 की एक हॉरर एक्शन मूवी का एक्सप्लेनेशन। मूवी का नेम है Bound To Vengeance. उम्मीद करता हूँ कि आप लोग ने मूवी के एक्सप्लेनेशन को एंजॉय किया होगा। मूवी का एक्सप्लेनेशन आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल पर अगर आप लोग नए हो तो सब्सक्राइब करिएगा। आज की वीडियो के लिए बस इतना ही, मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।